देखे अब जो मैं आपको ट्रिक पता हूँगा अब हमें पार्सिंग टेबल भी कंस्ट्रक्ट करने की जुरुत नहीं पड़ेगी हम सिंप्ली डैरेटली फर्स्ट और फॉलो की मदद से ही हम देख पाएंगे कि वेदर दी ग्रामर इस लल वन और नॉट और यह ट्रिक यहां पर प्रोडक्शन रूल दी है कुछ इस तरह से क्योंकि यही वाली प्रोडक्शन रूल हम चेक करते थे जहां पर राइट-इन-साइड में मल्टिपल इंटरीज होती हैं क्योंकि वही कॉन्फलिक्स क्रेट करती हैं तो लेट से एट टेंस टू अलफा वन अलफा इस लेंगे उसमें नल मूवस भी होंगे तो फिलाल यहां पर आप देख सकते हो कि यहां पर नल मूवस नहीं है इस केस में जो कंडिशन जो सेटिस्फाइ होनी चाहिए फोर ग्रामर टू भी ऐलल वन वो यह वाली होंगी सबसे पहली चीज़ यह होनी चाहिए कि फॉर्स अफ एल्फा वन ठीक है दाट शुड बी उसका जो इंटरसेक्शन है वो फॉर्स अफ एल्फा टू के साथ क्या होना चाहिए फाई होना चाहिए यह मिaneस कुछ भी नहीं रिजल्ट आपका नहीं आना चाहिए था क्या है फाई अना चाहिए सेकंड ग्रे कंडिशिन जो है वो होनी चाहिए आपकी फर्स अफ एल्फा वन इंटर्सेक्शन फर्स अफ एल्फा 3 गात अब इसी प्रकार 3rd condition जो है वो आपकी होनी चाहिए 1st of alpha 2 intersection 1st of alpha 3 ठीक है which is equal to 5 यह तीनो की तीनो condition आपकी exist करनी चाहिए ऐसा नहीं कि कोई एक condition exist करे तीनो की तीनो exist करनी चाहिए तभी आपकी grammar जो है वो ll1 होगी that means मैं यहाँ पे कहना चाहरा हूँ कि यह pairwise disjoint होने चाहिए pairwise disjoint क्या होने चाहिए अगर alpha 1, alpha 2, alpha 3 pairwise disjoint होने चाहिए तभी आपकी grammar जो है वो ll1 होगी for example यहाँ पे मैं एक example लेता हूँ और सारी चीज़ें आपको यहाँ पे तब और clear out हो जाएंगी तो यह हमें grammar दीगी है और इसको हमें चेक करना है कि whether the grammar is ll1 or not तो यह वाली जो production है से हमें चेक करने की जुरूत नहीं है because single entry है right hand side पे यहाँ पे दो है तो यह हमारी let's say alpha 1 हो गई यह हो गई alpha 2 ठीक है तो यहाँ पे आप क्या करोगे first of alpha 1 हमारी क्या थी जो है हमारा E ठीक है उसका intersection करना है किसके साथ first of A के साथ जो हमारा है alpha 2 तो first of E अगर आप निकालोगे तो first of E हमें क्या मिलता है इस वाली production rules हमें मिल गया A that means हमें यहाँ पे मिलेगा A intersection और क्योंकि यह terminal नहीं था तो यहाँ पे मिलेगा A तो हमें final result fine नहीं मिला हमें यहाँ पे मिल गया A ठीक है that means कि यह grammar आपकी LL1 नहीं है यहाँ पे conflicts arise हो रही है यहाँ पे conflicts होगी conflicting entries होगी इसकी parsing table के अंदर अगर आप चाहो तो इसे construct करके देख सकते हो तो यह grammar LL1 नहीं है तो देखे कितना असान और कितना fast होगया हमारे लिए एक grammar को LL1 determine करना और यही advantage हमें मिलता हमें इस formula का और काफी यह formula handy होता है हमारे gate exam में जहाँ पे हमारी time की बचत होती है because it's a competitive exam और वहाँ पे जितना time आप save कर पाओ उत्रा आपके लिए beneficial होता है well friends just in case अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इस channel को subscribe कर सकते हैं by just clicking on this subscribe button एनीची जो ध्यान रखेगा subscribe button पे click करने के बाद आपके पास यहाँ right hand side पे settings का button आएगा जिसको आप click कर सकते हैं और click करने के बाद यहाँ पे आप notifications के लिए email reminders भेजने के लिए आपके पास एक option आता है send me updates इसको click करिए and then save जैसे ही फिर आप mail पे login करेंगे तब आपको YouTube की notifications आएंगी जब भी new videos upload होती है for example यहाँ पे social tap के अंदर YouTube की notification आई होई है कि computer forum NCR has just loaded a new video तो इस तरह की updates आपको मिलती रहेंगी just in case अगर आप subscribe कराते हैं तो ध्यान रखेगा जो भी notifications आपको YouTube की तरफ से आएंगी वो social label के अंदर आएंगी and एक चीज में आपको यहाँ पे और पताना चाहूंगा कि जो भी latest videos हैं जो भी new videos हैं वो mostly हम Tuesday evening 8 p.m. पे publish करते हैं so do visit this channel regularly and yes thank you so much for watching these videos